Hello guys, welcome back to the kaise kare YouTube channel. Guys, आज की इस video में मैं आप लोगों को एक यूपीआई ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिसे आप Google Pay के नाम से जानते हैं। आज की इस video में मैं आप लोगों को Google Pay की मदद से bank account में payment transfer करना सिखाने वाला हूं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि Google Pay में किस तरीके से हम हमारे bank account का पेमेंट किसी दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं तो इस video को पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों, payment transfer करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में Google Pay नाम के एक ऐप को ओपन कर लेना है। को ओपन करने के बाद में अब आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर आपको एक आइकॉन दिखाई दे रहा है स्कैनर का, और जब अगर मैं इसे ऑन करता हूँ तो एक कैमरा ओपन हो जाता है, यानी कि ये एक स्कैनर है, क्यूआर कोड स्कैनर है, जिससे मैं किसी भी अकाउंट को पेमेंट करने के लिए स्कैन कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास में अगर सपोज कर लीजिए क्यूआर कोड नहीं है, बल्कि मैं Manually उसे पेमेंट करना चाहता हूँ, तो सबसे पहले मैंने दोस्तों पे के बटन पर क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर मुझे ट्रांसफ़र करने के लिए चार option दिखाई दे रहे हैं। पहला option Bank transfer, यानी कि अगर मैं बैंक की इंफॉर्मेशन एंटर करके पेमेंट करना चाहता हूं तो यहाँ पर मुझे Bank transfer का option मिल जाएगा। इसमें मुझे Manually हर चीज़ के लिए इन्फॉर्मेशन डालना पड़ेगी, जैसे bank account number, IFSC code, recipient name. और फिर सेकंड नंबर पर option दिया हुआ फ़ोन नंबर। फ़ोन नंबर की हेल्प से मैं डायरेक्टली Google Pay में रजिस्टर्ड Mobile number इंटर करके डायरेक्ट उस व्यक्ति को पेमेंट कर सकता हूं। लेकिन अगर उस सामने वाले व्यक्ति का अकाउंट Google Pay में रजिस्टर्ड नहीं है, मैं उसे पेमेंट नहीं कर पाऊंगा। और थर्ड नंबर पर मुझे option दिया हुआ है UPI ID और क्यूआर कोड। अगर मेरे पास सामने वाले व्यक्ति की UPI ID है तो मैं यहाँ पर एंटर करके उसे पेमेंट कर सकता हूँ, या फिर मैं यहाँ पर क्यूआर कोड का उपयोग कर सकता हूँ जिससे मैं कैमरा से स्कैन करके उसे डायरेक्टली पेमेंट कर सकता हूँ। फिर फोर्थ नंबर पर option दिया हुआ Self transfer. Self transfer का option उन लोगों के लिए यूजफुल है जिनके Google Pay में दो bank account ऐड है, जो डायरेक्टली एक अकाउंट का पेमेंट दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को Bank transfer कर सिखाने वाला हूँ। तो सिंपली मैंने Bank transfer पर क्लिक किया। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको bank account की इंफॉर्मेशन डालना होगी, तो मैंने यहाँ पर अपने bank account की इंफॉर्मेशन डाल दी। फिर आपको यहाँ पर डालना होगा दोस्तों IFSC code. IFSC code डालने के बाद में आपको पीछे जो है उस बैंक की ब्रांच का नाम भी दिखाई देगा, ताकि आप लोगों को कंफर्म हो सके कि आपने इन्फॉर्मेशन इंटर करी है वो सही है या नहीं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नीचे मुझे यहाँ पर इसकी इन्फॉर्मेशन भी दिखाई दे रही है। और लास्ट में आपको डालना है रिसिपेंट का नेम, मतलब कि जिसके नाम से bank account है। और फिर सिंपली आपको क्लिक कर देना है कंटिन्यू के बटन पर।
सो गाइस, अब आपको यहाँ पर सिंपली उस पेमेंट का जो नंबर है वो एंटर करना पड़ेगा, यानी कि आप कितने पेमेंट को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो मैं आपको सिर्फ यहाँ पर ट्रायल के तौर पर सिखा रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर सिर्फ एक रुपये का पेमेंट देना चाहता हूँ। और यहाँ पर आप उसमें रिमार्क करके नोट करवा सकते हैं कि आप किस चीज़ के लिए पेमेंट दे रहे हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ ट्रायल कर रहा हूँ। फिर आपको यहाँ पर नीचे थीम के ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आप यहाँ पर थीम आपको जो पसंद है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपको सिलेक्ट कर देना है सिंपली प्रोसेस टू पे के बटन पर। फिर आपसे अपना यूपीआई पिन एंटर करने के लिए कहा जाएगा। यहाँ पर मैंने Google Pay का यूपीआई पिन एंटर किया और इसे ओके कर दिया। सो गाइस, आप देख सकते हैं कि मुझे राइट का ऑप्शन आ चुका है, यानी कि मेरा पेमेंट जो है सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अब मैं अपने ट्रांजैक्शन में जा कर के इसे देख लेता हूँ। आप देख सकते हैं मुझे बैंक से मैसेज भी रिसीव हो चुका है, यानी कि पेमेंट हो चुका है। और मुझे यहाँ पर रिसेंटली में यूज़ हुए पेमेंट के बारे में बताया जा रहा है। तो गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो पेमेंट मैंने किया था वो सक्सेसफुली उस bank account में ट्रांसफ़र हो चुका है। यहाँ पर आप इसकी पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। अब अगर आपको ये रिसिप्ट सामने वाले व्यक्ति को भेजना हो तो आप शेयर रिसिप्ट के बटन से यहाँ से आप किसी भी ऑप्शन का यूज़ करके डायरेक्टली अपनी रिसिप्ट को सेंड कर सकते हैं। सो आई होप गाइस आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम Google Pay की हेल्प से बड़ी ही आसानी से bank account की इंफॉर्मेशन एंटर करके Google Pay का पेमेंट दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। गाइस, अगर आपको हमारा video पसंद आया है तो हमारी video को लाइक जरूर करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ओके गाइस, दिस इज kaise kare YouTube channel signing off, bye bye.